Hi friends, welcome to ElectricalTalks. इस वीडियो से animation के थ्रू हम लोग समझेंगे ESP किस तरीके से काम करता है। ESP का working principle में corona discharge, avalanche breakdown and secondary generation का मेन रोल है। ये सब बड़ा बड़ा टेक्निकल टर्म्स उनके डरने का कोई जरूरत नहीं। At the end of the video ESP का working and construction both clear हो जाएगा and you will never forget the concepts. तो चलो पहले देसी सिंपल भाषा में ESP का Basic working principle समझ लेते हैं। कंसीडर करो ये दो मेटल रॉड है और इसके बीच में कुछ नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। अब तुम्हारा काम है यहाँ से ये नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल को हटाना। तो इसके लिए क्या करोगे, सिंपली इस प्लेट को ग्राउंड कर दो और यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज अप्लाई करो। तो इससे क्या होगा, ये भी नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है और ये रॉड भी नेगेटिवली चार्ज है, तो इस पार्टिकल के ऊपर इस डायरेक्शन पे एक फोर्स अप्लाई होगा जिससे ये पार्टिकल इधर मूव करेगा। अब जैसे ही ये पार्टिकल इस रॉड के साथ कनेक्शन में आएगा, ये तो ग्राउंडेड है, तो ये चार्ज न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अब तुमको क्या करना है, अब एक हैमर लो और इसमें थोड़ा सा स्ट्राइक कर दो तो ये पार्टिकल नीचे आ जाएगा। सो तुम्हारा काम कंप्लीट। और बस यही होता है ESP के अंदर भी। टोटल वर्किंग प्रोसेस में तीन स्टेप में ये प्रोसेस कंप्लीट होता है। First one is ionization and movement, उसके बाद neutralization and collection and then dislodge and remove. Ionization and movement step में डस्ट पार्टिकल कलेक्टिंग प्लेट की तरफ मूव करता है और चार्ज पार्टिकल इस कलेक्टिंग प्लेट के टच में आते ही न्यूट्रलाइज हो जाता है और इस प्लेट में कलेक्टेड हो जाता है। और उसके बाद रैपिंग मोटर के थ्रू यहाँ पे हैमरिंग करके इस प्लेट में कलेक्टेड डस्ट को डिसलॉज करके रिमूव किया जाता है। सो, समझ गए कैसे ये तीन स्टेप में ESP काम करता है। अब ESP के अंदर कैसे कोरोना डिस्चार्ज होता है, एवलेंच मल्टीप्लिकेशन के थ्रू फ्री इलेक्ट्रॉन्स का जनरेशन होता है, इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन के बारे में समझना पड़ेगा। सो, देख लो ESP के अंदर क्या-क्या पार्ट्स रहता है and each and every component का फंक्शन क्या है। ESP का मेन कंपोनेंट है collecting plates and HV conductor, जिसमें हाई वोल्टेज डीसी सप्लाई दिया जाता है। अब सोचो ESP हम लोग क्यों यूज करते हैं। Thermal power plant में कोल और एयर को जला के स्टीम प्रोड्यूस होता है। यहाँ पे कोल जलने के बाद जो ऐश पार्टिकल एयर के थ्रू आएगा उसी को फ्लू गैस कहा जाता है। सो ESP के थ्रू जब ये फ्लू गैस पास करता है, फ्लू गैस से ऐश को निकाल के हॉपर में कलेक्ट करना, यही है ESP का काम, सो that हम लोग चिमनी के थ्रू क्लीन गैस को निकाल सके। जो भी हो, यहाँ पे देखो फ्लू गैस अगर ऐसे पास करेगा तो यहाँ पे जो फील्ड्स है वो ओवरलोडेड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से तो कुछ फ्लू गैस ज़्यादा पास नहीं करेगा, मैक्सिमम पोर्शन इस बीच में से निकल जाएगा।
सो, इस प्रॉब्लम को रिमूव करने के लिए एक स्क्रीन यूज होता है जिसमें बहुत सारा होल रहता है। तो इससे क्या होगा, जो फ्लू गैस है वो यूनिफॉर्मली हर जगह पे डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा। अब हम लोग इस थ्री डी डायग्राम के थ्रू समझेंगे कैसे कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड और इमिटिंग इलेक्ट्रोड अरेंज्ड कंडीशन पे रहता है और किस तरीके से इमिटिंग इलेक्ट्रोड में high voltage DC supply provide किया जाता है। ऐसे दो कलेक्टिंग प्लेट के बीच में एक इमिटिंग इलेक्ट्रोड रहता है और ये दो कलेक्टिंग प्लेट के बीच में डिस्टेंस होता है एक फीट का या उससे थोड़ा सा ज्यादा, सो that ये इमिटिंग इलेक्ट्रोड जो हाई वोल्टेज के साथ कनेक्टेड है वो कलेक्टिंग प्लेट के टच में ना आए, क्योंकि कलेक्टिंग प्लेट तो ग्राउंडेड होता है। सो, इस तरीके से बहुत सारा collecting plate and emitting electrode होता है और इसके नीचे डस्ट कलेक्ट करने के लिए हॉपर्स होते हैं। और जो गैस डिस्ट्रीब्यूशन स्क्रीन के बारे में हम लोग बात किए थे वो ऐसे एक स्क्रीन होता है जिसमें बहुत सारा होल्स होता है। सो, ये गैस डिस्ट्रीब्यूशन स्क्रीन इसके सामने रहने से ये फ्लू गैस यूनिफॉर्मली सारे फील्ड के थ्रू जाएगा। अब देखो कैसे हाई वोल्टेज डीसी इस इमिटिंग इलेक्ट्रोड तक पहुंचता है। टोटल इमिटिंग असेंबली तो हाई वोल्टेज के साथ कनेक्टेड होगा, इसीलिए सपोर्ट इंसुलेटर के थ्रू ऊपर से हैंगिंग कंडीशन पे रहता है और इस इमिटिंग इलेक्ट्रोड सिस्टम को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, इसीलिए इस इंसुलेटर का नाम है support insulator. Now transformer rectifier set के थ्रू हाई वोल्टेज डीसी यहाँ तक पहुंचता है। यहाँ पे 415 वोल्ट टू फेज सप्लाई को एक एसी रेगुलेटर रेगुलेटेड एसी में कन्वर्ट करके ट्रांसफार्मर में एसी सप्लाई प्रोवाइड करता है और उसके बाद एक रेक्टिफायर के थ्रू रेक्टिफाई होके नेगेटिव पोलरिटी यहाँ तक आता है और पॉजिटिव पोलरिटी को यहाँ से ग्राउंड किया जाता है। और इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे क्रिएट करने के लिए ये कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड को भी ग्राउंड के साथ कनेक्टेड किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे पल्सेटिंग हाई वोल्टेज डीसी इस सिस्टम के थ्रू जनरेट होता है और नेगेटिव पोलरिटी ही क्यों ESP में यूज करना है। अब देखो यहाँ पे अप टू 70 केवी वोल्टेज आता है, तो इस इंसुलेटर में मान लो कुछ लीकेज करंट होगा तो डेंजर हो सकता है, इसीलिए इस इंसुलेटर के अराउंड एक हीटर होता है जिसको सपोर्ट इंसुलेटर हीटर कहा जाता है। ऐसे सब इंसुलेटर में हीटर कनेक्टेड होता है और उसके साथ साथ हॉपर में भी हीटर्स रहता है। अब इस हॉपर में एस कहाँ से आता है? इस कलेक्टिंग प्लेट से। तो कलेक्टिंग प्लेट को हैमरिंग करने के लिए जो मोटर यूज होता है दैट इज सीआरएम, मतलब कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड रैपिंग मोटर। एक सीआरएम के थ्रू बहुत सारा प्लेट का रैपिंग एक साथ होता है और इमिटिंग इलेक्ट्रोड को रैपिंग करता है ईआरएम, मतलब emitting electrode wrapping motor. ESP का Basic Working Principle तो हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं, लेकिन अब थोड़ा डेप्थफुल कॉन्सेप्ट हम लोग समझेंगे, देखेंगे कैसे एवलांच ब्रेकडाउन होता है जिसके थ्रू बहुत सारा इलेक्ट्रॉन एक साथ जनरेट हो जाता है और वही इलेक्ट्रॉन डस्ट पार्टिकल को कलेक्टिंग प्लेट में जमा करता है। तो चलो थोड़ा सा मन लगा के सुन लो। सो ये है दो कलेक्टिंग प्लेट और ये एक इमिटिंग इलेक्ट्रोड जिसमें 50 टू 70 केवी डीसी वोल्टेज दिया जाता है और इतना ज़्यादा वोल्टेज देने से यहाँ पे कोरोना डिस्चार्ज शुरू हो जाता है। एक्चुअली इसमें होता क्या है, इस इमिटिंग इलेक्ट्रोड के अक्रॉस जो गैस होता है वो आयोनाइज्ड हो जाता है।
Now will only consider this plate and this electrode. अभी के लिए इस इलेक्ट्रोड को भूल जाओ। So now this is the system. अब देखो इस इलेक्ट्रोड के अराउंड जो कोरोना डिस्चार्ज होता है उसके कारण कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स जनरेट हो जाता है। नाउ ये दो इलेक्ट्रोड के बीच में से डस्ट वाला फ्लू गैस तो पास कर ही रहा है। So consider this is a dust particle. अब देखो कोरोना डिस्चार्ज के कारण जो फ्री इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुआ वो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड के इतना नज़दीक में रहता है जिस कारण इस फ्री इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक बहुत ज़्यादा फोर्स एक्ट करता है। सो ये फ्री इलेक्ट्रॉन जाके टकराता है इस एस मॉलिक्यूल से और इस डस्ट मॉलिक्यूल से भी इलेक्ट्रॉन को फ्री कर देता है। अब ये बेचारा डस्ट मॉलिक्यूल पहले था न्यूट्रलाइज कंडीशन पे, क्योंकि जितना प्रोटॉन था उतना इलेक्ट्रॉन था। अब एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाने के कारण डस्ट पार्टिकल एक पॉजिटिवली चार्ज्ड डस्ट पार्टिकल बन जाता है। Now this electrode is highly negatively charge, तो इस पॉजिटिवली चार्ज डस्ट पार्टिकल को अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा और वो डस्ट पार्टिकल न्यूट्रलाइज हो जाएगा। वैसे ही सिमिलर वे में और भी जितना डस्ट पार्टिकल है ये फ्री इलेक्ट्रॉन उसको स्ट्राइक करेगा, जिससे और भी ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो जाएगा और पॉजिटिवली चार्ज डस्ट पार्टिकल इस इलेक्ट्रोड में आके न्यूट्रलाइज हो जाएगा। सो, इस प्रोसेस में देखिए कैसे एक इलेक्ट्रॉन से ग्रेजुअली दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन, उसके बाद सोलह इलेक्ट्रॉन, इसी तरीके से फ्री इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बढ़ता रहेगा। और यही है एवलांच मल्टीप्लिकेशन। टेक्निकली ये नाम जितना डरावना है उतना कॉन्सेप्ट डिफिकल्ट है नहीं। तो समझ गए कैसे फ्री इलेक्ट्रॉन्स का जनरेशन हुआ। और एक प्रोसेस के थ्रू फ्री इलेक्ट्रॉन जनरेशन होता है, वो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जनरेशन जिसको कहते हैं। फर्स्ट स्टेप में याद करो, जब ये इलेक्ट्रॉन इस डस्ट पार्टिकल से टकराया था तो डस्ट पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज हो गया था। अब ये देखो पॉजिटिवली चार्ज डस्ट पार्टिकल इस इलेक्ट्रोड के इतना नज़दीक में है कि ये बहुत तेजी से जाके इस इलेक्ट्रोड से टकराता है और इलेक्ट्रोड से ही एक फ्री इलेक्ट्रॉन को निकाल देता है। इस तरीके से बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन तो प्रोड्यूस नहीं होता है। मेन जो फ्री इलेक्ट्रॉन प्रोडक्शन का प्रोसेस है वो एवलेंच प्रोसेस से ही होता है और ये सेकेंडरी है, इसीलिए इसको सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जनरेशन प्रोसेस कहते हैं। अब देखो ये फ्री इलेक्ट्रॉन जितना इस इलेक्ट्रोड से दूर जाएगा उतना इसको धकेलने का जो पावर होगा इस इलेक्ट्रोड का वो कम होता जाएगा, क्योंकि डिस्टेंस बढ़ रहा है। इसलिए ये इलेक्ट्रॉन जब इस डस्ट पार्टिकल से टकराता है, डस्ट पार्टिकल से इलेक्ट्रॉन को निकाल नहीं पाता है। लेकिन डस्ट पार्टिकल में ये इलेक्ट्रॉन चिपक जाने के कारण ये dust particle overall negatively charge हो गया। अब ये कलेक्टिंग प्लेट तो ग्राउंड के साथ कनेक्टेड होता है, तो इस नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल को अपने तरफ खींच लेता है। जैसे ही इस ग्राउंडेड प्लेट के टच में आएगा डस्ट पार्टिकल न्यूट्रलाइज हो जाएगा। सो, इस तरीके से डस्ट पार्टिकल इस कलेक्टिंग प्लेट में आके चिपक गया। अब रैपिंग मोटर और हैमर अरेंजमेंट के थ्रू इस कलेक्टिंग प्लेट को स्ट्राइक करके ये सब डस्ट पार्टिकल को कलेक्ट किया जाता है हॉपर में। अब दो टाइप का मोड होता है, dry mode and wet mode. पानी के थ्रू ये हॉपर में जो डस्ट जमा हुआ उसको तुम रिमूव कर सकते हो, वरना वैक्यूम क्रिएट करके भी डस्ट को रिमूव किया जा सकता है।
अब चलो ESP से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। नॉर्मली 210 मेगावाट तक थर्मल Power Plant में नंबर्स ऑफ ESP फील्ड होता है 24। ऐसे सब पार्ट में ESP बटा हुआ रहता है, सो दैट मान लो किसी फील्ड में प्रॉब्लम आया, बाकी सब फील्ड हम लोग सर्विस में रख सके। अगर मान लो सब फील्ड का सप्लाई एक जगह से देते हम लोग और इसमें ही कुछ प्रॉब्लम आ गया तो टोटल ESP सिस्टम ही काम करना बंद कर देता। इसीलिए इंडिपेंडेंट 24 फील्ड 210 मेगावाट के लिए रहता है और Power Plant का कैपेसिटी जितना बढ़ेगा उस हिसाब से नंबर्स ऑफ ESP फील्ड बढ़ता है। 250 के लिए 32 नंबर्स ऑफ फील्ड रहता है। अब मान लो एक फील्ड हम लोग कंसीडर कर रहे हैं, उसमें नंबर्स ऑफ कलेक्टिंग प्लेट रहता है 50 और यहाँ पे जो स्प्रिंग टाइप का कंडक्टर है 2600 के आसपास एक फील्ड में स्प्रिंग रहता है और इंडिविजुअली हर एक फील्ड के लिए अलग-अलग हॉफर्स होता है। हॉफर 8 घंटा तक ऐश को कलेक्ट करके अपने अंदर रख सकता है। I hope you have understand the complete concept. और अभी भी अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So that's all for now, मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.